दोस्तो आज के इस वीडियो आपको बताने वाले हैं हमारे पास देखिए फोन है लावा अगनी 2 5G फोन और लगबग 5-6 मैंने इसको बीच चुके हैं तो हमने सुचा आपके लिए एक वीडियो बनाते हैं इसके रिव्यू का कि 5-6 मैंने के बाद हमको क्या इसका experience रह रहा है और क्या कोई इसमें दिक्कत आ रही है या नहीं आ रही है चलिए आपको थोड़ा detail में बताते हैं तो अगर आप फोन ये लेना चाहते हैं तो इस वीडियो को जरूर देखिएगा अगर आपको पास ये फोन है तो भी आप जरूर देखिएगा चलिए आपको शुरू करते हैं इस वीडियो को दोस्तों यहाँ पर देखिए हमको लगव 5-6 मैंने बीच चुके हैं इसको फोन को लिये हुए और यह देखिए यहाँ पर इसका पीछे जो बैक है अगर आप नेचर के लवर हैं तो आपको ये फोटो आटोमेटिकली इतनी अच्छी फोटो निकाल के देता है कि आप बस देखते रह जाएंगे सारे फोन जो बहुत महंगे-महंगे फोन है वो भी इसके फामने कैमरे के सामने नहीं टिक पाते हैं फोन क्योंकि हमने वो टेस्ट भी किया है 25,000 की रेंज का फोन का टेस्ट किया था उसमें भी इसका कैमरा जो है काफी ला जवाब ये कैमरा निकल किया आया इसका और दोस्तों इसका जो कैमरा का लुक है देखने का वही बहुत अच्छा दिखता है साथ में आपको जो डिस्प्ले मिलता है ये भी बहुत अच्छा मिलता है और इसके अलावा दोस्तों 8GB की रें मिलती है 256GB का रोम मिल जाता है आपको तो ये बहुत ही कमाल की चीज़ है दोस्तों ये इंडियन कमपनी है और काफी अच्छी तरीके से बहतर वर्क किया है इसमें तो ये जो फोन है 20,000 के रेंज का फोन है और आपको कभी ये फील नहीं हुआ कि ये 20,000 का फोन है क्योंकि इसमें ज्यादा इतने फीचर्स दिये गए हैं कि आप 25 से 30,000 के अलग कमपनिया जो दूसरी कमपनिया है कोई भी ये कमपनी लेजिए आप 25 से 30,000 के रेंज में भी भी lagging वगरा देखने को नहीं मिलती है बैटरी बैकप भी काफी अच्छा देखने को मिलता है और बैटरी जो इसकी बहुत जदी चार्ज होती दोस्तों यहाँ पर 40-45 मिट लगते हैं बैटरी को फुल चार्ज होने में और यहाँ पर जो कैमरा दोस्तों है इसका सबसे जलाजवाब लगा बाकी इसका जो यह बटन चलाने का इस्पिरेंस है यह बहुत अच्छा है हमारे इसाब से यह जो यहाँ पर थोड़ी थोड़ी हलकी सी आवाज जैसी आती है कुट-कुट की यह बहुत अच्छी लगती है और यहाँ पर दोस्तों जितनी भी एप्स हैं काफी फास्ट फोन चलता है अभी भी ना तो नेटवर्क की कोई दिक्कत हमें आई है यहाँ अभी तक और चलने भी बहुत अच्छा फोन है तो देखने में ऐसे आप लखेंगे फोन तो आपको बहुत अच्छा फील होगा कोई भी इसे में हमें अदिक्कत नहीं देखने ही मिली है एक चीज आप किसी को समस्या हो सकती है हमें तो कोई समस्या नहीं लगी यहाँ पर जो 3.5mm का जैक होता है वो यहाँ पर गंपर ने इन बिल्ड इसमें नहीं दिया है लेकिन साथ में बॉक्स में आपको यहाँ पर केबिल मिल जाता है तो हमें लगता है को कोई भी इससे समस्या नहीं होनी चाहिए क्योंकि जब भी आपको 3.5mm का जैक लगाना है तो आप उसमें लगा सकते हैं लगा करके वो ऐसे भी आज कल TWS ज़्यादा लोग यूज करते हैं तो उसका कोई जारूत रहती नहीं है लेकिन ये फोन आवाज के माल में साउंड क्वालिटी भी इसकी बहुत जबर्दस लगी हमको जोस्तों तो अगर आप इस फोन को लेना चाहते हैं आपका मबन है कि लावागनी 2 लेना चाहिए तो आप definitely इसको ले सकते हैं बहुत ही अच्छा फोन है आपको कभी भी इसमें कोई भी आपको यहाँ पर दिक्कत देखने को नहीं मिलेगी किसी के पास यह फोन है पहले से अपने खईदा हुआ है तो आप अपना experience यहाँ कमेंट में जरूर लिखेगा ताकि दूसरी लोग को help हो सके कि वह लेना चाहते हैं हमें यह फोन परसनली बहुत ही पसंद आया दोस्तों इसके जो colors है जो इसका जो इसमें वालवेपर अगरा दी हुए है इन विल बहुत अच्छे हैं दोस्तों एक चीज यहाँ पर है बस यह लावा के फोन में गैलरी आपको नहीं मिलती है तो आप यहाँ पर जो गैलरी है गूगल गैलरी यह प्लेश्टोर से डाउनलोड कर लिजेगा कोई भी एड आपको देखने को नहीं मिलेगा इसमें तो यह भी बहुत ही अच्छी चीज हो आदी है तो आप इसको basic ले सकते हैं दोस्तों बाकी वीडियो चलागा तो वीडियो को लाइक कर देजिए चल पर पर यह सको लेखने देगा